हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी वाटसेप पे आर्काइब चार्ट का मतलब समझना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp पे Archive All Chart का क्या मतलब होता है तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए हलो, नमस्ते, मैं नाम है सनोज, तो चलिए इससे देखने के लिए चलते हम अपने फोन पे अब हम अपने फोन पे हैं और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने WhatsApp को यहाँ पर खोला हुआ है सबसे पहले आप अपने फोन में WhatsApp को open कर लिजी और यहाँ पर हम देखेंगे कि Archive का मतलब क्या होता है WhatsApp में तो सबसे पहले यहाँ पे आपको right hand side में three dots पे क्लिक करना है उसके बाद settings पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे आपको chats पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे chat history पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं archive all charts इसका मतलब क्या होता है इसका क्या काम है वही हम दे जैसे इस पर हम click करते हैं तो यहां पर यह बोल ला है क्या आप अपने chat को archive करना चाहते हैं तो okay पर click करेंगे और अब यहां पर आप देख सकते हैं अन आर्काइव का option आ गया है और हमारा चार्ड जो है वो archive हो गया होगा चलिए देख लेते हैं back करके तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक भी चैट यहाँ पे हमें अब दिखाई नहीं दे रहा है हमारा सारा का सारा चैट जो है वो छूप गया है और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आर्काइव का एक option आ गया है और मेरे सारे चाट जो है वो इसमें छुप गया है, अगर आपको इसे वापिस से अपने ऊपर में लाना है तो आपको क्या करना होगा कि वापिस से उसी पेज पर जाएंगे, सेटिंग पर क्लिक करके और यहां पर आपको वापिस से जाना है चाट पर, then chat history पर और यहां पर कख़ें करना है आपको क्लिक करना है और यहां से आपका जितने भी चैट है उप किस से आ जाएगा нравится फो यहां पर का ट्टाख था मिल यहां पर आ गया है वाव मैं तो इसी तरह से आप अपने फोन में वसक्म पशने पी अरकाइप सकते हैं